नमस्कार, मैं रिया और आप देख रही हैं Doctor Saheb. आज हमारे साथ मौजूद है बिहार के जाने माने E N T specialist doctor Rajneesh Ranjan. तो Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
नमस्कार रिया जी।
Doctor Saheb, जिन लोगों ने नाक का ऑपरेशन कराया है और उनकी बहुत ये रहती है कि लालसा रहती है कि वो ये जाने कि नाक के ऑपरेशन कराने के बाद उन्हें किस तरीके की सावधानी बरतनी पड़ती है, थोड़ी सी लापरवाही जो है क्या भयानक हो सकती है।
नाक के ऑपरेशन के बाद मेरी ये सलाह रहेगी, जो नाक के ऑपरेशन के बाद बहत्तर घंटे होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इस दौरान प्री सावधानी या प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले बहत्तर घंटे में आपको तो सॉफ्ट डाइट, नर्म मुलायम खाना का प्रयोग करना है, जैसे कि दूध रोटी, दाल रोटी, डबल रोटी जो ब्रेड कहते के रूप में कहते हैं, दलिया, खिचड़ी, ये नर्म मुलायम खाना के रूप में प्रयोग करना है। दूसरी बात हो सकती है कि नाक में पट्टी, आमतौर पे ऑपरेशन के बाद नाक में जो सेप्टोप्लास्टी या क्रोनिक राइनोसाइनोसाइटिस के लिए करते हैं, उसमें नाक में पट्टी डली हुई रहती है। तो नाक में पट्टी डली रहने के कारण सर में भारीपन रह सकता है जो हल्का बना रहेगा, और ये दिन के चौबीस घंटों में हल्का बदलाव होता है। अर्ली मॉर्निंग थोड़ा ज़्यादा होगा पर आपने मेडिसिन ले लिया, फिर ये घटते चला जाएगा। तो एक ये परेशानी रहती है जिससे आपको थोड़ा सा कहे बर्दाश्त करना होता है। दूसरा, नाक में पट्टी डली रहने के कारण आँखों से पानी, क्योंकि आँखों का जो हमारे जो आंसू बनते हैं वो आँख के निचले पलक के द्वारा नाक के अंदर चले जाते हैं, नाक के अंदर से फिर थ्रोट में चले जाते हैं। तो नाक में पट्टी डली हुई है, वो टाइटली पैक है, तो आंखों से थोड़े थोड़े देर पे हो सकता है एक दो बूंद पानी के जैसा, आंसू जैसा वो पानी आ सकता है, तो इसे आपको बार बार वाइप करना है। फिर दूसरा एक और तीसरी बात होती है कि नाक में जब पट्टी डली हुई है तो मुंह से ही सांस लेना है और मुंह से ही भोजन करना है। तो मुंह से सांस लेने पे थोड़ी कठिनाई तो होगी आपको, जीभ बार बार सूखेगा, तो गले को नम रखने के लिए, जीभ को नम रखने के लिए हमें तो थोड़ा थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर पे पानी का यूज करना है। अगर इसी बीच अगर आपको नाक से ब्लड आ रहा है या नाक से टपक के ब्लड गले में आ रहा है, खराश के साथ आ रहा है ऑपरेशन के बाद, तो तुरंत जो आपके Doctor हैं उनसे अवश्य मिलना चाहिए चाहिए क्योंकि ये एक खतरे की निशानी हो सकती है। और और परहेज के रूप में करेंगे कि तीन दिन के बाद फिर आप जब या दो दिन के बाद जैसे Doctor बुलाते हैं तो पट्टी निकलवाने आनी होती है। और निर्देशानुसार दवाई का जो होता है, जो Doctor बताते हैं, जैसे टाइम टू टाइम लेना रहता है। कुछ दवाइयाँ खाने के रूप में होती है, कभी कभी नेजल स्प्रे के रूप में होता है जो पट्टी निकालने के बाद भी या पट्टी के साथ साथ भी चलती है, तो इसका प्रयोग करना है।
सर, जैसा कि आपने पट्टी हटाने के बाद भी जिक्र किया कि पट्टी हटाने की ज़रूरत जो दो तीन दिन के बाद होती है, इसके बाद भी किसी तरह की कोई सावधानी की ज़रूरत होती है?
इसके बाद जैसे ठंडी चीज़ों का प्रयोग तो ये वर्जित रखेंगे अगले दो महीने के लिए। कि बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ का प्रयोग करेंगे तो फिर नज़ला जुकाम हो सकता है, जो कि ऑपरेशन में एक खतरनाक साइन बोले या बोले ऑपरेशन को सही होने में बाधा का रूप में हो सकता है। ठंडी चीज़ों में जैसे कि दही, केला, cold drinks, fruit juice, ice cream, ये सब का प्रयोग समझिए तीन हफ्ते या पाँच हफ्ते तक के लिए आप बिल्कुल ना लें। जो मरीज जो ऑपरेशन कराए हैं ना ले तो बेहतर रहेगा। ये सावधानी होती है। दूसरा होता है नाकों में को नम रखने के लिए जो स्प्रे या ड्रॉप का दी Doctor ने बताई है उसका प्रयोग अवश्य करें। और अगर ब्लड जैसा आने लगता है या नाक के सिक्रीशन म्यूकस के साथ मिला हुआ ब्लड आ रहा है आपको, तो तुरंत Doctor से मिले।
तो सर, जैसा कि ऑपरेशन हुआ है और आपने बताया कि मतलब दो महीने तक ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें, इसमें अगर ऑपरेशन किसी का पक सकता है?
हाँ, ठंडी चीज़ों को प्रयोग करने से नाक के ऑपरेशन में ज़्यादा परेशानी रहती है कि अगर आपको जुकाम होने लगे तो फिर वो नाक से ब्लड आने की संभावना बढ़ जाती है, या जो घाव अंदर जिसमें टाके लगे हैं या बिना टाके का ऑपरेशन हुआ गया, साइनोसाइटिस में इन्फेक्शन है आपको, या अंदर कुछ पॉलिप बना हुआ है काट के हटाया गया है, तो वो हील होने की जो प्रक्रिया चल रही है उसमें नॉर्मल डिस्टर्बेंस आ जाती है, तो हमारा जो ऑप्टिमम रिजल्ट आना चाहिए जो ठीक होने का, वो सही प्रकार से नहीं आता है। तो इन सब चीज़ों के बचना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आपने जो ऑपरेशन कराया है वो बिल्कुल सही तरह अपने टाइम पे ठीक हो जाए।
तो शुक्रिया Doctor Saheb, जो आपने जानकारी दी है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो आप Dr Rajneesh Ranjan को सुन रहे थे, जिन्होंने इतनी सारी जानकारी हमारे साथ साझा की है। इस विषय में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।